Hello friends, welcome to Divya's kitchen. Friends, आज मैं आपके साथ ना सर्दियों की मेरी फेवरेट रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो है Shalgam. मैं Shalgam किसी भी वे में खाना पसंद करती हूँ, सैलेड है, अचार है या इस तरह की सब्ज़ी। आपको भी पसंद होगी ये सब्ज़ी, तो चलिए मैं आपको बताती हूँ मैं कैसे बनाती हूँ ये। या मैंने ये 3 Shalgam लिए हैं, जितनी क्वांटिटी मेरे घर में चाहिए मैंने उसके हिसाब से ली है। ये 4 जनों के लिए सफिशेंट है। अब इसका जो ऊपर ये पार्ट होता है ना, जड़ होती है, और नीचे वाला पार्ट, ये दोनों पार्ट मैं इसके इस तरह से कट कर दूंगी और इसे पतला पतला छिलका उतार कर मैं छील लूंगी। ये Shalgam इतना टेस्टी लगता है ना, आप इसको कच्चा भी खा सकते हो क्योंकि मीठा होता है। सब्जी तो आज हम बना ही रहे हैं, अचार भी हम बनाते हैं इसका। लीजिए, मैंने ये छील लिया है, अब धो लिया है साथ में। अब इसको मैं क्या करूंगी, इसे ना बीच में से कट करके इसके हम छोटे छोटे से चकोर पीसेस कट कर लेंगे, क्यूब्स कट कर लेंगे। ज़्यादा छोटे बिल्कुल मत कीजिएगा, नहीं तो पकने के बाद ना ये एकदम से भरता बन जाएंगे। लेकिन मुझे इसमें हल्के से चंक्स चाहिए, इसलिए मैं इसे थोड़ा मोटा मोटा काट रही हूँ। लीजिए, ये भी कट गए हमारे पीसेस, ठीक है। लीजिए, अब ये तो तैयार हो गए। अब इसका हम बीच में और क्या ऐड करेंगे, मैं साथ में और फ्लेवर देने के लिए एक हरी मिर्च डालूंगी और डालूंगी हरे मटर। मटर ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हैं तो और क्वांटिटी डाल दीजिए। अब ये सब्जी बनती है देसी घी में। देसी घी गर्म करने के बाद हम डालेंगे जीरा। ये घी में ही सब्जी का अच्छा फ्लेवर आता है, तो घी में ही बनाइएगा। थोड़ी सी अजवाइन और डालेंगे हींग। ये सब मसाले हैं ना, बहुत बेसिक मसाले हैं और बहुत सिंपल मसाले हैं, लेकिन डालेंगे तो इसका फ्लेवर और इन्हांस होगा, दबेगा नहीं। लीजिए, अब इसे भी हमने इसे सौते कर लेना है। अब साथ में मैं डालूंगी ग्रेट करा हुआ अदरक। आप चाहें तो यहाँ पे गार्लिक भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें गार्लिक नहीं डाल रही हूँ। थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे ताकि इसमें एक तीखापन भी आए। ये तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और मटर, ये मेरे फ्रेश मटर है इसलिए मैं इस स्टेज पे डाल रही हूँ। फ्रोजन मटर है तो आप इसे बाद में डालिए, ताकि मटर भी इस स्टेज में आके ना कुक हो जाएंगे जल्दी, क्योंकि Shalgam तुम्हारा बहुत जल्दी कुक हो जाएगा। अब साथ में ही मैंने डाल देने हैं Shalgam जो हमने कट करके रखे थे, ठीक है जी। अब क्या करना है, हमने 1 से 2 मिनट ना फुल फ्लेम पर ही Shalgam को हम इस तरह से ऊपर नीचे कर लेंगे, हल्के से ये फ्राई फॉर्म में भी हो जाएंगे, ठीक है। अब बेसिक मसाले, अपनी नमकदानी उठाइए, हल्दी डालिए, रेड चिली पाउडर डालिए, धनिया पाउडर डालिए और नमक। मसाले आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली ही डालेंगे। थोड़ी लाल मिर्च कम रखिएगा ताकि हल्दी का अच्छा रंग उभर के आना चाहिए, दबे नहीं। लीजिए, ये हो गए हैं। अब बस, अब इनको ऊपर नीचे 1 से 2 मिनट हम करेंगे मसालों के साथ और लो फ्लेम पर हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक जब हमारे Shalgam जो है वो एकदम से सॉफ्ट नहीं होते। इसमें पानी डालने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Shalgam में ही जितना पानी होता है ये उसमें ही पक जाती है। बस बीच बीच में आप 1-2 बार इसे ऊपर नीचे कर लीजिए कड़छी से, बस ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। 5 से 10 मिनट में हमारी सब्जी बनके तैयार हो जाती है और इतनी खुशबू आ रही है ना इस टाइम Shalgam की, और ये घी में बन रही है और मज़ेदार आ रही है।
आप देख रहे हैं ना, अभी देखो हमने मोटे मोटे चंक्स रखे थे ना, बीच में आप कुछ कुछ उसको दबा के आप उसको कर लीजिए, मश कर लीजिए। ये देखिए हमारे चंक्स एकदम से सॉफ्ट हो गए हैं। ये देखिए अभी इसमें थोड़ी सी सब्जी इकट्ठी करने के लिए मैं इसमें और मज़ेदार फ्लेवर देने के लिए डाल रही हूँ गुड़। जी हाँ, इस Shalgam ki sabzi में ना बहुत सारे फ्लेवर्स हैं, तीखा है, नमक है, मिठास है। तो गुड़ को हमने तब तक इस तरह से ऊपर नीचे करना है जब तक जो गुड़ हमारा मेल्ट नहीं हो जाता। आप चाहे तो चीनी भी डाल लो, लेकिन गुड़ से इसका और मज़ेदार फ्लेवर आएगा। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब थोड़ी सी कसूरी मेथी डालिए, हरा धनिया डालिए। आप चाहें तो हल्का सा गरम मसाला डालिए, लेकिन मैंने नहीं डाला है क्योंकि मैं नहीं चाहती कि Shalgam का अपना फ्लेवर डाउन हो जाए। बस कुछ नहीं करना है, बस लो टू मीडियम फ्लेम पर इस तरह से इसे कड़छी चलाते जाइए। सब्जी हमारी एकदम से एक सार हो गई है और एक बढ़िया सी आपकी Shalgam की सीजनल सब्जी बनके तैयार हो जाती है झटपट से। ना तो बहुत सारे प्याज चाहिए, टमाटर चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ मार्केट से Shalgam लाइए और मेरी तरह ट्राई कीजिए। ये देखिए इतनी बढ़िया सब्जी बनती है ना, विंटर स्पेशल है, सीजनल है, तो क्यों ना ट्राई की जाए। I hope आपको इस रेसिपी बहुत पसंद आएगी। भाई मेरे घर में तो ऐसे ही बनती है, तो आप भी एक बार ट्राई कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको और आपकी फैमिली को ये कैसी लगी। और सर्दियों में आप कौन कौन सी रेसिपीज़ बनाते हैं मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा, मैं भी ट्राई करूँगी। बस ऊपर से देसी घी है, पंजाबी भी हैं और सर्दियाँ भी हैं, तो देसी घी डालिए और एंजॉय कीजिए ये Shalgam ki sabzi. Thank you, thanks for watching Divya's Kitchen.